ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है सब सेंटर्स। क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है, क्लास के नोट्स हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारा health care of the community वाले चैप्टर का अगला topic, that is sub centres. तो भाई सब सेंटर्स या फिर सब हेल्थ सेंटर्स को हिंदी में क्या कहते हैं? सब सेंटर्स या सब हेल्थ सेंटर्स का हिंदी का नाम होता है आपका upswasthakendra. इनफैक्ट आपको ग्राम आरोग्य केंद्र नाम से भी आपको गांव में मिल जाएंगे। तो upswasthakendra या सब हेल्थ सेंटर्स के बारे में हम पढ़ेंगे। याद है हमने हेल्थ केयर डिलीवरी सिस्टम पढ़ा था, उसमें हमने पढ़ा था कि भाई ग्रास रूट लेवल वर्कर्स कौन से होते हैं। तो हमने पढ़ा विलेज हेल्थ गाइड होता है, आंगनवाड़ी वर्कर होती है, आशा होती है, उसके अलावा लोकल दाइज होती हैं। उसके बाद शुरू होते हैं सेंटर्स। तो सेंटर्स में होता है सबसे पहला आंगनवाड़ी सेंटर, जहाँ पे आंगनवाड़ी वर्कर होती है, वो हमने देख चुका है। उसके बाद आता है subcentre, फिर आएगा पीएचसी, फिर आएगा सीएचसी। तो ये सारे हम अलग-अलग वीडियोस में करेंगे। आज का टॉपिक है सब सेंटर्स। तो सब सेंटर्स जिनको कि दूसरा नाम होता है upswasthakendra या सब हेल्थ सेंटर्स जो होते हैं, मोस्ट पेरिफेरल हेल्थ सेंटर होता है, याद रखना। आंगनवाड़ी सेंटर तो एक छोटा सा सेंटर है जहाँ पे आंगनवाड़ी कार्यकर्ता वगैरह होती है। अगर हेल्थ सेंटर्स की बात करें तो हमारे पास सब हेल्थ सेंटर जो हमारा हेल्थ केयर डिलीवरी सिस्टम है उसमें मोस्ट पेरिफेरी वाला। ब्लॉक लेवल पे हमने देखा कि ब्लॉक लेवल पे हमारे पास सीएचसी होता है, कम्युनिटी हेल्थ सेंटर्स। फिर उसी ब्लॉक को हम चार भागों में विभाजित करते हैं तो हमारे पास आते हैं कौन से, पीएचसीज। तो ये भी यहाँ पे भी हमको डॉक्टर मिलता है। और फिर एक पीएचसी को हम छह भागों में जब विभाजित करते हैं तो हमको मिलते हैं छह सब सेंटर्स। तो ये subcentre जो है ना, मोस्ट पेरिफेरल हेल्थ सेंटर है, यानी कि हेल्थ सेंटर्स में सबसे नीचे आएगा। ठीक, अब एक और इम्पोर्टेंट चीज़ जिस पे आपको एमसीक्यू आ सकता है कि सबसे पहला कांटेक्ट पॉइंट होता है एक कम्युनिटी यानी कि आम जनता और एक हेल्थ सेंटर का। याद रखना, हमको तीन हेल्थ सेंटर्स के नाम याद रखने हैं, that is sub health centre, उसके बाद प्राइमरी हेल्थ सेंटर, उसके बाद कम्युनिटी हेल्थ सेंटर, और ऊपर फिर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल और मेडिकल कॉलेज वगैरह आएगा। तो सब हेल्थ सेंटर जो है वो मोस्ट पेरीफेरी में होता है। ठीक, तो ये हमको याद रखना है। उसके बाद हम बात करेंगे कि भाई साहब ministry of health and family welfare के तहत ये आता है और हंड्रेड परसेंट सेंट्रल असिस्टेंस होती है। यहाँ पे याद रखना, क्योंकि हमारा जो पीएचसी और सीएचसी होता है ना, ये स्टेट गवर्नमेंट देखती है, जबकि जो subcentre होता है हमारा वो सेंट्रल गवर्नमेंट देखती है। तो ये याद रखना, subcentre सेंट्रल गवर्नमेंट। तो अगर आप याद करना चाहो तो subcentre भी स से आता है और सेंट्रल गवर्नमेंट जो होती है वो भी स से आती है। तो ऐसे याद कर सकते हो, subcentre और सेंट्रल गवर्नमेंट स से। ठीक है, उसके बाद आएगा आपका भैया कि एक subcentre जो होता है वो कितनी पॉपुलेशन में होगा, तो तीन हज़ार से पाँच हज़ार की पॉपुलेशन में होता है। अब ये ऐसा क्यों बोला तीन हज़ार से पाँच हज़ार, ऐसा क्यों बोला? हमने आंगनवाड़ी में भी देखा था कि अगर हिली या ट्राइबल एरियाज हैं, यानी कि अगर माउंटेन्स वगैरह हैं और बहुत सारे जंगल वगैरह हैं, तो तीन हज़ार की पॉपुलेशन में ही एक subcentre या upswasthyakendra खोल देंगे। जबकि अगर प्लेन एरिया है बट ऑब्वियस है कि वहाँ पे पॉपुलेशन ज़्यादा होगी, तो पाँच हज़ार की जनसंख्या में एक upswasthyakendra या subcentre खोलेंगे। ठीक, उसके बाद हमने इस वाले डायग्राम से देखा ही था कि भाई एक सी एच सी को हमने चार भागों में विभाजित, मतलब एक सी एच सी में एक, दो, तीन, चार पी एच सी होते हैं, ये देखा था। और फिर ये जो एक पी एच सी वाला ट्रायंगल है, इसको देखो कितने भागों में विभाजित किया गया है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो एक पी एच सी के तहत छः सब सेंटर्स होते हैं। ये याद रखना कि छः subcentre एक पी एच सी के तहत ज़्यादातर होते हैं। I P H S that is Indian public health standard के हिसाब से एक subcentre में एटलीस्ट दो फीमेल हेल्थ वर्कर्स तो होनी चाहिए, एटलीस्ट होनी तो चाहिए, होती है कि नहीं वो डिपेंड करता है, ज़्यादातर जगह एक ए एन एम होती है, मगर आई पी एच एस तो ये कहता है कि भाई दो होनी चाहिए। ठीक, तो सब हेल्थ सेंटर में हमने क्या देखा कि मोस्ट पेरीफेरी है। अब कम्युनिटी और हेल्थ सेंटर का पहली बार मेल subcentre लेवल पे होता है। इसमें बहुत सारे सवाल आते हैं, याद रखना कि एक सवाल आता है कम्युनिटी सबसे पहली बार हेल्थ केयर सिस्टम से कब मिलती है? हेल्थ केयर सिस्टम से मिलती है विलेज हेल्थ गाइड के थ्रू, वो हेल्थ केयर डिलीवरी सिस्टम का हिस्सा है। कम्युनिटी सबसे पहली बार हेल्थ सेंटर से कब मिलती है? वो होता है subcentre. Subcentre क्योंकि सबसे नीचे सारे सब सारे हेल्थ सेंटर्स में सबसे नीचे आएगा, तो हेल्थ subcentre और कम्युनिटी, कम्युनिटी और हेल्थ सेंटर सबसे पहले subcentre लेवल पे मिलते हैं। अब एक और सवाल आता है, कम्युनिटी और डॉक्टर सबसे पहले कहाँ मिलते हैं? तो याद रखना प्राइमरी हेल्थ सेंटर पे, क्योंकि प्राइमरी हेल्थ सेंटर के नीचे वाले कहीं भी डॉक्टर नहीं है, डॉक्टर सबसे पहले प्राइमरी हेल्थ सेंटर पे मिलता है। ये हम अगले वीडियो में देखेंगे भी। तो एक और चीज़ जो हमको पता चली कि भाई साहब subcentre पे डॉक्टर नहीं होता है। ठीक, अब subcentre ना दो तरह के होते हैं, टाइप ए और टाइप बी। फर्क क्या है दोनों में? देखो टाइप ए जो होता है उसमें तीन स्टाफ हैं। तीन स्टाफ कौन कौन से हैं? एक तो ए एन एम होंगी, that is auxiliary nurse midwife, या फिर उनको फीमेल हेल्थ वर्कर भी बोलते हैं। अब अगर फीमेल हेल्थ वर्कर है तो एक मेल हेल्थ वर्कर भी रख दो और एक सफाई कर्मचारी रख दो जो कि पार्ट टाइम होगा। जबकि जो टाइप बी है उसमें चार स्टाफ हैं। चार कैसे हैं? यहाँ पे एक ए एन एम की जगह दो ए एन एम कर दिया हमने, मेल हेल्थ वर्कर फिर वही एक ही है, सफाई कर्मचारी भी एक है, लेकिन इस बार ये फुल टाइम सफाई कर्मचारी है। ऐसा क्यों है ये भी हम देखेंगे।
अब टाइप ए और टाइप बी में सबसे बड़ा फर्क, टाइप ए जो होता है subcentre में जितनी भी सर्विसेज दी जाती हैं वो सब दी जाती हैं एक्सेप्ट डिलीवरी नहीं होती है। नॉर्मली सब सेंटर्स पे डिलीवरी नहीं होती है और इसीलिए टाइप ए पे भी डिलीवरी नहीं होती है। मगर जो टाइप बी होता है, टाइप बी को एमसीएच subcentre भी कहते हैं। MCH stand for mother and child health. तो एमसीएच subcentre क्यों कहते हैं? क्योंकि सारी सर्विसेज के अलावा यहाँ पे डिलीवरी भी कराई जाती हैं, तो टाइप बी में डिलीवरी भी कराई जाएगी। याद कैसे करेंगे? तो बी फॉर बेबी या बच्चा and B for type B sub centre, ठीक है। तो बेबी यानी कि डिलीवरी, तो बी पे बच्चा पैदा करेंगे तो subcentre टाइप बी में डिलीवरी कराई जाएगी। अब ऐसा क्यों होता है कि टाइप ए में नहीं कराई जाती और टाइप बी में कराई जाती है? क्योंकि जो टाइप ए subcentre होता है ना, उसके आसपास ही कोई प्राइमरी हेल्थ सेंटर या कम्युनिटी हेल्थ सेंटर या सिविल हॉस्पिटल होता है जहाँ पे डिलीवरी करवाते हैं, और इसीलिए ज़रूरत नहीं है कि हम इस टाइप ए subcentre में डिलीवरी कराएं। जबकि जो टाइप बी होता है ना, जो कि हमारा एमसीएच subcentre है, वहाँ पे दो वजह है जिस वजह से यहाँ पे डिलीवरी करा रहे हैं। पहली वजह कि वहाँ पे केस लोड बहुत होता है डिलीवरीज का, कि वो जो subcentre का जो एरिया है वहाँ पे बहुत सारी डिलीवरी वाले पेशेंट्स मिलते हैं। एंड सेकेंड थिंग, उसके आसपास कोई भी ऐसा हायर लेवल का centre that is primary health centre या कम्युनिटी हेल्थ सेंटर नहीं है जहाँ पे डिलीवरी कराई जा सके। तो आसपास कोई डिलीवरी कराने वाली जगह भी नहीं है और आसपास बहुत डिलीवरी वाले पेशेंट्स भी मिलते हैं, इसीलिए ये इस टाइप बी वाले को एमसीएच subcentre बना दिया जाता है और वहाँ पे डिलीवरी कराई जाती है। अब स्टाफ कैसे याद रखेंगे भाई साहब? अब अगर हमको यहाँ पे डिलीवरी करानी है, अगर हमको इस subcentre पे डिलीवरी करानी है तो हमको एक नहीं, हमको दो एएनएम की ज़रूरत पड़ेगी, इसलिए एक एएनएम की जगह दो एएनएम कर दी। अब क्योंकि यहाँ पे डिलीवरी करानी है हमको तो साफ़ सफाई ज़्यादा करनी पड़ेगी, इसीलिए हमको पार्ट टाइम कर्मचारी नहीं फुल टाइम सफाई कर्मचारी चाहिए रहेगा। तो ऐसे आप याद रख सकते हो कि भाई टाइप बी जो है, बी फॉर बच्चा, तो यहाँ पे डिलीवरी होगी, और टाइप बी है तो डिलीवरी करानी है तो एक नहीं हमको दो एएनएम की ज़रूरत पड़ेगी, और सफाई कर्मचारी हमको फुल टाइम चाहिए रहेगा सफाई कर्मचारी। ठीक, तो ऐसे आप याद कर सकते हो टाइप ए और टाइप बी में फ़र्क। उसके बाद आता है क्या क्या सर्विसेज दी जाती हैं subcentre में। तो भाई subcentre में नॉर्मल क्यूरेटिव, अब याद रखना कि subcentre पे डॉक्टर नहीं है, subcentre पे एएनएम ही सबसे ऊपर है, डॉक्टर नहीं है। तो सिंपल सिंपल क्यूरेटिव सर्विसेज तो आपको दी जाएंगी माइनर एलिमेंट्स की, उसके अलावा एक एमसीक्यू आता है कि subcentre पे जो किट बी होती है उसमें क्या होता है, तो पैरासीटामोल, या आपको पूछ लिया जाता है पैरासीटामोल कौन सी किट में रखी रहती है subcentre में, तो किट बी में, ठीक है। क्योंकि जो ये एएनएम्स वगैरह और ये सब होती है ना, इनको पूरी किट्स मिलती हैं, उनके अंदर दवाइयाँ रहती हैं, क्योंकि डॉक्टर तो है नहीं है, ठीक है। तो इनको किट्स दी रहती हैं और बताया रहता है भाई इसमें बुखार की दवाई है, इसमें सर्दी की बुखार दवाई है, तो किट बी के अंदर बुखार की that is paracetamol की दवाई होती है at the sub centre level. आपने थोड़ी बहुत वो इलाज कर दिया, उसके बाद आप वाइटल इवेंट्स मेंटेन किए जाते हैं subcentre में, और वाइटल इवेंट्स के साथ ही आप याद रखोगे कि भैया एलिजिबल कपल का रजिस्टर भी मेंटेन किया जाता है subcentre लेवल पे। इस पे एमसीक्यू आता है, इसको याद रखना कि एलिजिबल कपल का रजिस्टर कहाँ मेंटेन किया जाता है, तो एलिजिबल कपल का रजिस्टर जो होता है वो subcentre में मेंटेन किया जाता है, ठीक है। तो ये ई जो है, इसका जो ये इस तरफ मुड़ रहा है, इसको तुम थोड़ा सा अलग मोड़ दो तो एस बन जाएगा, ये ई तो इसको एस, तो ई सी की जगह एलिजिबल कपल की जगह S C that is sub centre पे मेंटेन होता है। अब आपने एलिजिबल कपल का रजिस्टर मेंटेन कर लिया तो आप फैमिली प्लानिंग और कॉन्ट्रासेप्टिव सर्विसेज भी वहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हो। उसके बाद अगर फैमिली प्लानिंग कॉन्ट्रासेप्टिव सर्विसेज नहीं चाहिए, प्रेग्नेंट हो गई है, तो आप एंटीनेटल केयर दो वहाँ पे, इंटरनेटल केयर भी दोगे आप, पोस्टनेटल केयर भी वहाँ पे दोगे। तो ये तो हो गई आपने कि भाई बच्चा पैदा वगैरह हो गया। इसके अलावा थोड़ा बाहर निकलो, बाहर में आप कम्युनिटी नीड असेसमेंट भी करते हो कि उस गांव में किन किन चीज़ों की ज़रूरत है वो ढूंढोगे। जैसे कि आप वाटर क्वालिटी मॉनिटरिंग भी करोगे कि वहाँ का जो वो कुआँ है या तालाब है उसकी वाटर क्वालिटी कैसी है, और उसके साथ साथ आप सैनिटेशन भी प्रमोट करोगे कि भाई ओपन फील्ड डेफिकेशन नहीं दो, स्वच्छ भारत अभियान के तहत घर में वॉशरूम वगैरह बनवाओ। इसके अलावा subcentre लेवल पे क्या-क्या और चीज़ की जाती हैं, तो ट्रेनिंग की जाती है। याद है हमने आ, लोकल दाइज और आशा का पढ़ा था कि भाई इनको ट्रेनिंग देनी है, तो आप ट्रेडिशनल बर्थ अटेंडेंट्स और आशा इनकी ट्रेनिंग भी कराते हो यहाँ पे। अब ट्रेनिंग करा दी उसके बाद ना आप उनके साथ मिलके subcentre वाले एक्टिविटीज़ को भी कोऑर्डिनेट करते हैं, जैसे कि आंगनवाड़ी वर्कर्स के साथ मिलके, आशा के साथ मिलके, और village health and sanitation committee जो उस गांव की होती है उनके साथ मिलके सारी सर्विसेज को कोऑर्डिनेट करते हैं। उसके अलावा और भी स्कूल हेल्थ सर्विसेज जो होती हैं उनमें भी असिस्टेंस प्रोवाइड करते हैं subcentre वाले। जितने भी नेशनल हेल्थ प्रोग्राम्स चल रहे हैं उनको भी इम्प्लीमेंट करने में मदद करते हैं। For example I D S P that is integrated disease surveillance project जो चलता है, ये हम नेशनल हेल्थ प्रोग्राम से पढ़ेंगे। फील्ड सर्विसेज भी देते हैं subcentre वाले, जैसे कि village health and nutrition day मनाना है गांव में, उसके अलावा घर घर जाके सर्वे करना है, होम विजिट्स करनी है, तो ये सारी चीज़ों में भी मदद करते हैं। याद कैसे करेंगे, तो I will say कि ना पैर में याद रखना, ठीक है। ये तो सिंगल है पहला वाला कि भाई क्यूरेटिव सर्विसेज दी जाती हैं, ठीक है।
ये दोनों साथ में करो कि भाई वाइटल इवेंट्स भी मेंटेन करके रखते हैं और वाइटल इवेंट्स में एलिजिबल कपल के रजिस्टर को भी मेंटेन कर लो। उसके बाद ये दोनों साथ में कर लो कि भैया आपने फैमिली प्लानिंग और कॉन्ट्रासेप्टिव भी दे दिए, वो काम नहीं किया तो फिर प्रेग्नेंट हो गई तो एएनसी, इंटरनेटल और पोस्टनेटल दे दो, ठीक है। उसके बाद आप बाहर निकलोगे तो क्या क्या चीज़ देखोगे? आप पहली चीज़ तो देखोगे कि भाई कम्युनिटी की ज़रूरत क्या है, उनको असेस करो और फिर कम्युनिटी में ही जाके वहाँ का वाटर क्वालिटी स्टैंडर्ड्स देखो और सैनिटेशन को प्रमोट करो, ये दोनों साथ में कर लो। उसके बाद आप देखोगे कि भाई दो और चीज़ें साथ में कर सकते हो, दैट इज़ आप ट्रेनिंग करो जो ग्रास रूट लेवल वर्कर्स हैं जैसे कि लोकल दाइज, आशा वगैरह, और उनकी सर्विसेज के को भी मिलके कोऑर्डिनेट करो, दैट इज़ आंगनवाड़ी, आशा वगैरह की सर्विसेज को भी कोऑर्डिनेट करो। उसके बाद ये दो आप साथ में कर सकते हो कि भाई स्कूल हेल्थ सर्विसेज को भी असिस्ट करो और नेशनल हेल्थ प्रोग्राम्स को भी असिस्ट करो। और सबसे आखिरी तो भाई फील्ड हेल्थ सर्विसेज हैं कि village health nutrition day, house to house survey, home visits, ये सारी चीज़ें भी subcentre लेवल पे की जाती हैं। ठीक, तो इतनी चीज़ें हैं जो आपको subcentre के बारे में पता ही होनी चाहिए। अगर मैं बात करूं सवाल की, तो ना थ्योरी एग्जाम में आपको सवाल आता है कि भाई शॉर्ट नोट आ जाता है subcentre पे, तो आपको शॉर्ट नोट एटलीस्ट तीन नंबर को तो आ सकता है, तो आपको लिखते आना चाहिए। उसके अलावा आपको वाइवा में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं। पहली चीज़ तो यही स्टेट लेवल की सेंट्रल लेवल, तो सेंट्रल लेवल या सेंट्रल गवर्नमेंट इसको आ, पूरी तरह से फंडिंग करती है। उसके बाद आपसे वाइवा में पूछा जाता है कितनी पॉपुलेशन में, तीन हज़ार से पाँच हज़ार। वाइवा में पूछा जाता है एक पीएचसी या कितने subcentre एक पीएचसी में, तो छः। वाइवा में आपको ये बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है वाइवा की कि भैया टाइप ए और टाइप बी में फ़र्क बताओ, और एक और कि भैया एमसीएच subcentre किसको कहते हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए। सर्विसेज के नाम पे एटलीस्ट आपसे बोला जाता है कि भाई नॉर्मल नॉर्मल बता दो, और एलिजिबल कपल का रजिस्टर तो आपसे पूछा ही जाता है कि भाई ये बताओ ये कहाँ मेंटेन करते हैं, तो ये हम मेंटेन करते हैं subcentre लेवल पे। अगर मैं बात करूँ एमसीक्यूज़ की, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट है हमारे नोट्स और हमारी स्लाइड्स में, वो सभी अलग-अलग प्री पीजी एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज़ हैं। तो एक एमसीक्यू मुझे तो यही मिला था कि भाई कितनी पॉपुलेशन में होता है subcentre, तो ट्राइबल तीन हज़ार, प्लेन पाँच हज़ार। आईपीएचएस के तहत कितने फीमेल हेल्थ वर्कर होनी चाहिए, तो एटलीस्ट दो। उसके अलावा आपको पूछा गया था एक एमसीक्यू कि भाई पैरासीटामोल कौन सी किट में होती है, तो किट बी में होती है पैरासीटामोल। तो आप याद कर सकते हो कि ये जो आपने पी है इसमें एक और को जोड़ दो तो ये बी हो जाएगा, तो पैरासीटामोल बी में होती है। उसके बाद ये कई बार पूछा गया सवाल है कि एलिजिबल कपल रजिस्टर कहाँ मेंटेन करते हैं, तो एलिजिबल कपल रजिस्टर आप subcentre लेवल पे मेंटेन करते हो। ठीक, तो इतनी चीज़ें हैं जो आपको subcentre के बारे में पता ही होनी चाहिए। Thank you.